चलि हम बनाते हैं एकदम soft spongy eggless cake वो भी kookar में तो आपको ले लेना है आधा कप condensed milk इसपे डालना है एक तीहाई कप तेल एक चमज इसमें डालना है vanilla essence एक कप इसमें डालना है मैदा एक चमज डालना है baking powder और आधी चमज डालना है baking soda सभी चीजों का अच्छे से चान लेना है अब आपको सभी चीजों का अच्छे से mix कर लेना है अब आपको डालना है इसपे आधा कप पानी अब आपको सभी चीजों का अच्छे से mix कर लेना है जब तक इसमें smooth consistency ना जाए और ये देखिए एक तम perfect consistency है पूरे बैटर को आपको मोल्ड में डाल देना है बैटर को इस तरीके से अच्छे से फैला लेना है इससे केक का शेप बहुत अच्छा आता है और मोल्ड को इस तरीके से टैप कर लेना है और ये बेक होने के लिए बिलकुल रेडी है मैंने कूकर को पाच मिट के लिए प्रिहीट कर लिया था अब आपको केक को कूकर में बेक कर लेना है चालिस मिट के लिए एकदम लोफ लिम पे चाको की हेल्प से केक को चेक कर ले और ये देखिए हमारा केक बिल्कुल रेडी है